पिछले जो पिरेट था उस पिरेट में हमने क्या किया था ड्राइंग निकाली थी अब उसकी प्रेक्टिस की एए न आपने तब इस पिरेट में हम और अलग वाली ड्रॉइंग सिंखेंगे तो आप रेडी हो चुलो पैंसिल उठाओ पेपर उठाओ और ड्रॉइंग के लिए रेडी हो जाओ तब इस पर हम आज हम प्री सीखने वाले ही पहले इसे कर्व करों फिर और एक कर्व करों जब यहां पर अपने सी पैटन सीखा ना श्रोक में स्टैंडिंग लाइन कर्व से चोते चोते सी निकालना है आपको इसा धेखो सी उल्टा सी की बोल सकते हो या कर्व भी बोल सकते हैं हम यह देको हो गए अट्री हमारा इसा यहां पर इससे करो, अब यहां पर फ्रूट निकल सकते हो, एपल निकल सकते हो, मैंगो निकल सकते हो, कुछ भी निकल सकते हो, और हम और एक ट्री अलग वरा, कोकोनट ट्री सिखने वाले हैं, तो चलो, यहां पर एक ट्री हो गया, अब यहां पर और एक ट्री सिखने वाले हैं, कोकोनट ट्री, कौनसा ट्री, कोकोनट ट्री, अब यह देखो, यह से करो, और एक करो इसा, अब यहां पर एसे, पहले स्लांटिंग लाइन निकालो, निकालने के बाद हम उसे, स्लांटिंग लाइन ही निकालने वाले हैं, अब यह देखो, यह से, आप छोटे हैं, इसलिए मैं आपको यह से बता रही हूँ, जब आप इसकी प्रैक्टिस करोगे, तब आप अलग टाइप के भी निकाल सकते हो, यह होगे, यहां पर यहां पर हम कोकोनट निकालने वाले हैं, पर इसे हम कलरिंग करने वाले हैं, यहां पर ब्राउन करो, पर लिए आउटलाइन करके लो, क्योंकि इसे आपका कलर बाहर नहीं जाएगा, हाँ, तो हम एसे कलर करेंगे, कलरिंग होने के बाद हमारा एक ट्रॉइंग कंप्लीट हो गया, तो हमारा एक ट्रॉइंग यह से दिखेगा, कैसा लेगा आपको यह ट्रॉइंग, यह पीच्छा निकालना, चलो आपको भी ऐसे प्रैक्टिस करनी है घर पे, यह हो भी हमारी ट्रॉइंग, C gwक भी हमारा खरॉएंग कैसी है अमारी हßे प्रॉइंग,